Hey guys welcome back to my channel and आज जो वीडियो आप देखने वाले हैं वो बहुत इंटरेस्टिंग है because मैं इस छोटू सा canvas की review करने वाली हूँ जो कि मैंने घर में खुद से बनाया है और इसकी वीडियो आपने पहले देखा होगा because previous day पर मैंने इसको post किया था कैसे आप घर पे अपने बिनना किसी expense, high expense के इस canvas को अचीव कर सकते हैं और आपकी घर के waste material से ही ये बना हुआ है तो बहुत जादा costing नहीं है 200-300 costing आती है एक canvas अगर आप purchase करने जाते हैं so मैं इस canvas में आपको review करने वाली हूँ क्या ये सही है आप इस पे अगर paint करते हैं तो क्या ये अच्छे results देगा या नहीं देगा so तो मेरा जो first point है कि ये एक अच्छा canvas है कि नहीं so यहाँ पे मैं इसको बहुत अच्छा भी नहीं कहूंगी और बहुत बुरा भी नहीं कहूंगी because इसमें जो prime किया गया है और जो जस material का ये बना हुआ है cotton से ये बहुत ज़ादा high quality का नहीं गय सकते but हाँ इससे आपकी need fulfill हो सकती है जो की painting करना है और जो की बहुत अच्छे results देता है तो आप इसको बिल्कुल use कर सकते हैं अपने paintings के लिए जो लोग beginners है even though जो artists हैं वो भी इसको बहुत अच्छे से use करते हैं because इसमें क्या होता है थोड़ी सी absorbance power थोड़ी ज़ादा हो जाती है बट अगर आप इसको prime करके use करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा क्योंकि layers जल्दी से absorb नहीं कर पाएगा तो आप इसको prime करें first like मैंने जैसे prime किया हुए अगर आप बिना prime किये हुए इसको use करेंगे तो obviously आपका जो paint है बहुत ज़ादा soak होगा और आपका paint बहुत ज़ादा waste भी हो सकता है because ये absorb करता है next point इसमें blotches और patches बनते हैं जब आप painting करते हैं no, इसमें कोई patches या blotches नहीं आते हैं जब आप painting करते हैं because ये बहुती smooth अगर आपने इसको prime किया हुए है तो बहुत अच्छे से और बहुत smoothly इसमें paint brush glide होता है तो ये सबसे अच्छी बात है कि इसमें कोई भी patches नहीं बनते हैं जब भी आप paint करते हैं तो यहां पर मैंने बहुती basic prime colors, complementary schemes का use करके इसको draw किया है तो first मैंने जो layer draw किया हुआ है जो layer मैंने base दिया हुआ है वो है violet color का जो कि यहां पर मैंने सिफ undertone create करने के लिए इसको layer up किया हुआ है क्योंकि जब भी आपको पता होता है कि shading आपको कहां पर देनी undertone क्या है तो obviously आपका work process बहुत जादा high हो जाता है इसलिए यहां पर मैंने purple violet mixture इसका लेकर के shading draw किया हुआ है उसके उपर मैं skin tone दे रही हूँ जो कि बहुत ही cute सा skin tone निकल के आएगा आप देख रहे हैं process में यह gouache colors है और gouache colors से काम करना मुझे बहुत पसंद है क्योंकि इसकी layering बहुत अच्छी होती है हाला कि gouache में आप क्या होता है इसका बहुती downside कह सकते हैं कह सकते हैं कौन यही है कि इसमें आप यह reactivate हो जाता है तो यह जो under layer है वो reactivate हो जाता है बट मुझे gouache के साथ काम करना बहुत पसंद है because इसमें आप बहुत easily blend कर सकते हो किसी भी layers को so yeah इसलिए gouache color का use करके मैंने यह पूरा paint यह पूरा portrait ड्रॉ किया हुआ है और इसका जो outcome है personally मुझे बहुत अच्छा लगा है जो मैंने background सोचा था कि मैं अगर मेरा skin tone थोड़ा peachy, थोड़ा darky थोड़ा बहुत जादा fairy नहीं है बट इसके साथ जो background मैंने red लिया हुआ है उसमें बहुत अच्छे से pop करके दिख रहा है जो कि मुझे बहुत अच्छा लग रहा है देख करके कि जो मैंने scheme सोचा था वो इस canvas पे दिख रहा है और इस canvas पे आप color जैसे होता है कि canvas color soak कर लेता है और आपके जो colors है वो dull light हो जाते है तो ऐसा कुछ भी नहीं है इसमें ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है और बहुत अच्छे से colors pop हो रहे हैं और effect बहुत अच्छा है तो आप इसको try करें और use करें और में को ये बहुत पसंद आया है जो कि मैंने बनाया है आप logo के साथ मैंने share भी किया हुआ है canvas कैसे बनाया है और इसके उपर painting करना मुझे बहुत पसंद है एक like और अगर आपने अभी तक subscribe नहीं किया तो please channel को subscribe कर लीजेगा और अगर subscribe कर लिया है तो please make sure कि आपने bell icon प्रेस किया हुआ otherwise आपको मेरी video की notifications नहीं मिल पाएंगे so yeah मैं आपको यहीं पर इस video के साथ छोड़ती हूँ bye bye take care कर दोड़ती हूँ जसके साथ चे का सी क्याि है कर दो जसे की तुशाशकेश तो तो सथ के ऊज़ती हूए Whew तो सथ कर दोड़ती हूँ तो स Online is rev pre Emily कर दोस्ते है स्था़ती हूआब दोस्ते है एंपको कर दोड़ती हू़ती है जो ओफ झाला फिर्स ताहिव साहिए दो खिति दो खिति देशाला फिर्स तेरा कि अदोब पर गूर भी अजर कि भी आवे घिटा लेंग, जो आटती देशासे सीवां लेंग, जो खिति आटति देशा कि मेरेश जब रहला आटा है yeah now i start thinking of yeah tonight I'd love for you baby honestly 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 झाल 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 झाल